गया में अधिवक्ता की जमीन लूटने का खेल जारी है। संबंधित अधिकारी कार्रवाई करने में आखिर मौन क्यों है? क्या अधिकारियों द्वारा जमीन माफिया को संरक्षण मिल रहा है? यदि नहीं तो क्यों नहीं की जा रही है माफिया पर कार्रवाई? फैजुल राशिद ने बताया कि उनकी उपस्थिति में 10 से 15 की संख्या में अपराधी और दबंग प्रवृत्ति के लोगों ने गांव में घुसकर प्लॉट 709 में मौजा कुजाब फर्जी रजिस्ट्री जमीन कागजात दिखाकर बेचने के लिए ग्राहक को दिखाया जा रहा है। इस संबंध में पीड़ित अधिवक्ता द्वारा संबंधित अधिकारियों को आवेदन देकर कार्रवाई करने की गुहार लगाई जा रही है।
क्या इधर मामला चल रहा है सर?
मामला मेरा बगल में जमीन है मामला देख रहे हैं कि गुंडाई का मामला होते रहता है।
कौन लोग करता है ऐसा?
दलाल लोग करता है ब्रोकर लोग करता है।
क्या गुंडाई करता है?
क्या करता है? आता है कहता मेरा जमीन है।
अंठे का नहीं है?
अनठिकानी है कि मेरा जमीन ले लिया है। हमने की क्या पता है कि किसका जमीन मैंने ले लिया का किया?
अच्छा।
हम बगल में है आता है तो बोलता है कि जमीन ले लिए।
अच्छा। हाँ।
तो जमीन ले लिए भाई जिसका जमीन है उसके सामने तो नापी करवाइए।
हाँ।
जमीन किससे आप लिए हैं?
हाँ।
दोनों पार्टी रह के न कराइएगा बगल में मेरा भी जमीन है।
अच्छा।
कोई सूचना नहीं मिलता है आप लोग के?
कोई सूचना नहीं मिलता है।
हाँ।
डायरेक्ट लोग आ जाते हैं।
डायरेक्ट लोग आ जाते हैं बीस पच्चीस की संख्या में गाड़ी से स्कॉर्पियो से बोलेरो से आते हैं।
तो आप लोग क्या चाहते हैं?
हम लोग चाहते हैं कि शांति रहे ऐसा ना हो।
आप लोग का डर बना रहता होगा?
हाँ डर भय तो बना हुआ रहबे करता है।
हथियार उथियार लेके अभी आता है का?
हथियार तो हम लोग स्कॉर्पियो में देखते हैं कि हथियार ले ले कोई ले देता स्कॉर्पियो में।
अच्छा।
या कमर में लिए हुए है तो हम देखते हैं।
कितने लोग आते हैं लगभग यहाँ?
बीस पच्चीस लोग आते हैं।
इस पच्चीस लोग आते हैं। तो आप लोग गांव वाला विरोध नहीं करते हैं?
गांव वाला के विरोध किए तब ना भागा।
तो क्या क्या जिला प्रशासन से अपील करना चाहते हैं?
जिला प्रशासन से हम लोग मांग करना चाहते हैं कि शांति व्यवस्था बनाए रहे दलाल लोग के ना सटे दें कम से कम देखें एक जगह दलाल का अड्डा बनाए हुए रहते हैं।
क्या नाम आपका?
नंदकिशोर यादव
ऐसा तो नहीं है कि कोई गांव के भी लोग इसमें संलिप्त हो, आप ही के गांव के लोग और दलाली कर रहा हो साथ साथ में?
गांव के बिना लगे हुए कैसे दलाली होता है?
सब चीज होता है।
गांव को तो जरूर लगता है कोई ना कोई रहता है।
दलाल लोग दलाल लोग।
दलाल लोग।
चलो ठीक।
खेती में धान का फसल लगाए हुए थे। इसमें इनका रशीद जी का ज़मीन है जो हमको पिताजी पहले ही से करते रहे हैं बीस साल से कम से कम हो गया बीस बाईस साल।
किनका ज़मीन में? अच्छा। अच्छा।
हम उतने दस से बारह के उम्र मेरा था।
अब आप करते हैं?
जी हम भी कर रहे हैं पिताजी के पैर में से दिक्कत है तो जैसे हम ही खेती वेती करते हैं।
अच्छा अच्छा। हम्म।
तब देखें कि धान का फसल बोझा इसमें बांधा था। उस टाइम पंद्रह बीस आदमी लोग आए स्कॉर्पियो ये सबसे फोर व्हीलर टू व्हीलर। इसी टाइम गाड़ी लगाया हुआ था उन लोग देखें कि भीड़ लगा हुआ है। तो हम जानवर बांध करके जैसे हम दूध के भी अथी करते हैं।
हाँ।
तो वही देख रहे हैं जानवर बांध के आए तो देखें कि भीड़ लगा हुआ है। हम कहले क्या चीज़ की भीड़ लगल है? तो बोले यहाँ नापी हो रहा है। हम किस चीज़ का नापी हो रहा है?
हम्म।
तो हम कहले कि तो इनका ज़मीन का मालिक तो है नहीं।
हाँ।
तो बोले हमको ज़मीन केवाला हम करवा लिए हैं।
अच्छा।
तो हम कहले केवाला है तो हम उनसे बात करते हैं। हम उस टाइम मोबाइल नहीं लाए तो मोबाइल मंगाए तो इनसे बात किए तो बोले कि ठीक है सो हम कहें कि अभी नापी नहीं होगा। मालिक आएँगे इनका, उनसे आप समझिएगा कि वाला आपका है या उनका है तो आप लोग समझ लीजिएगा। हम अभी इसमें फ़सल मेरा लगा हुआ है, बर्बादी होगा, हम इसमें नापी करने नहीं देंगे।
हाँ।
तो उस टाइम में उन लोग कहेंगे ठीक है, नहीं है, ऐसे ज़मीन हम केवाला कर लिए हैं, पच्चीस डिसमिल मेरा ज़मीन है इसमें है।
हम्म।
तो उन लोग को देखें दस पंद्रह बीस आदमी है तो हम लोग को भी दबदबा बना रहता है, डर रहता है कि कहीं कुछ फोर व्हील सब गाड़ी से आते हैं। तो हमको उतना फिर इनको न्यूज़ कर दिए, खबर दे दिए, उन बोले उनके तो बोले कि आप समझ लेते हैं, इनको बोले कि बुलाइए उनको, हम आ रहे हैं, तो रोकिए उन लोग के।
कौन बोला?
मानो इनको से बात किए इनका रशीद जी का बच्चा लड़का हुए हैं, तो आए तो मतलब कि तब उन लोग बोले कि ठीक है आने दीजिए उनको।
अच्छा। हाँ तो वो आए।
तो आने के लिए बोले तो देखें कि गाड़ी अपना स्टार्ट कर दिए, यहाँ से फोर व्हीलर वहाँ से लेके चला गया फोर लाइन पे, जहाँ हम सोचे कि कहीं जाएंगे तो बोले कि रोड मेन रोड पर उन लोग के आने दीजिए, से यहीं पर हम लोग रुकते हैं।
अच्छा। अच्छा। हम्म।
तो नानकू बाबा पहले मानो चालीस पचास साल इन खेती पहले से कर रहे थे, तो इनका ही जानकारी ज़्यादा से ज़्यादा इनका है कि इनका ज़मीन कब से जोत रहा है, हम तो बच्चा थे उस टाइम।
हम्म। हम्म।
तो बोले कि ठीक है आने दीजिए उन लोग के, तब सोचेंगे जाएंगे वहाँ पे। तो हमको कॉल किए कि इससे आप आ रहे हैं, तो हम के लिए आ रहे हैं। तो यहाँ देखें कि जो आदमी आया था दस पंद्रह आदमी, वहाँ यहाँ से फिर पता नहीं किधर किधर छितरा गया गाड़ी लेकर के, माने वहाँ कोई नहीं गए रोड पे।
जब आते हैं तब भाग जाता।
दो चार घंटा कम से कम इंतज़ार किए, फिर वहाँ से फिर दोबारा हम लोग गाड़ी से अपना बाइक से गए वहाँ के, वहाँ पे एक आध को मिल जाएंगे कोई, तो देखें कोई नहीं है वहाँ पे।
क्या लगता है ज़मीन पर नज़र पड़े हुए कब्जा करने के मंसूबे हैं क्या लोगों को?
हमको तो समझ कर बीस पच्चीस आदमी आते हैं तो समझ के एक महंगाई सर कब्जा ही के चक्कर में आते हैं उन लोग।
हम्म। क्या नाम हुआ आपका?
मिथिलेश यादव, पिताजी का नाम श्री गुलाब यादव, घर कुजाप हुआ ग्राम।
कहाँ रहते हैं? क्या मामला है आपके साथ?
मेरा ये ज़मीन है, पच्चीस डिसमिल उधर है, पच्चीस डिसमिल इधर है। टोटल जहाँ पे खड़े हैं, ये मौजा कुजाब पड़ता है, थाना एक सौ पचासी खाता तीन सौ बयालीस, प्लॉट सात सौ नौ।
कहाँ जहाँ आप खड़े हैं?
पच्चीस डिसमिल जो है समझ जाइए कि जाली दस्तावेज़ लेकर के दूसरा आदमी इस ज़मीन पे कब्जा करने के लिए आया था चार दिन पहले। तो एक महीने से आ रहा था बार बार ज़मीन लेने के लिए आ रहा था तो खेती यहाँ पे मिथिलेश जी हैं, यही करते हैं।
अच्छा।
ये कई बार बता रहे थे कि ज़मीन तुम्हारा कैसे हो जाएगा, ज़मीन तो भाई मेरे से नहीं, ना ज़मीन खरीदने वाला और ना बेचने वाला, दोनों में से कोई पक्ष भी मेरे से आज तक मिला नहीं।
तो आपसे मुलाकात किया था उन लोग जब? अच्छा। अच्छा।
जब भी हम कभी आते हैं, जब आए मिलने के लिए यहाँ पर, जैसे मिथिलेश जी हमको खबर किए कि इस तरह का लोग आए हुए हैं, तो हम स्पॉट पे जब आते हैं तब का तब उन लोग सब भाग जाता है। चार दिन पहले उन लोग तीन चार गाड़ी लेकर के करीब पच्चीस लड़का लोग आया है।
अच्छा।
तो गांव में इतना गाड़ी आएगा तो लोग दहशत हो ही जाएगा। तो गांव में देखा क्या बात है भाई, इतना गाड़ी आ गया। तो तब तक मिथिलेश जी भी आए और लोग आए,
अच्छा पच्चीस की संख्या में लोग आता है तो क्या उन लोग मंसूबे लेके आता है?
उन लोग आया लेकर के कि हम ज़मीन खरीद लिए हैं, डराएंगे सामने वाला।
अच्छा। तो जब आप खरीद लिए ज़मीन तो पच्चीस लड़कन लाने की क्या बात था?
पच्चीस लड़का इसीलिए लेके आया था ना कि, और ले करके उस दिन क्या बोलते हैं, केवाला लेकर के आया था। तो जब आदमी ज़मीन खरीदेगा तो केवाला लेकर के आएगा, पच्चीस लड़का लेकर के आएगा, इसी से उसका बल और कमज़ोर हो जाता है।
अच्छा।
तो क्या आप किसी को ज़मीन बेचे भी हैं?
नहीं नहीं, कोई ज़मीन बेचे नहीं।
अच्छा।
अभी आपका ज़मीन को कौन खेती कर रहा है?
ज़मीन पे मेरे ये खेती कर रहे हैं, मिथिलेश जी हैं।
क्या नाम है इनका?
इनके पिताजी, उससे पहले उनके पिताजी किए थे, उससे पहले उधर खड़े हुए ननकू
मिथिलेश यादव।
अच्छा जो कागजात लेकर आता है वो क्या फर्जी रहता है या रजिस्ट्री ऑफ़िस से का ही रहता है?
जी। रजिस्ट्री, बाजाबते रजिस्ट्री लेकर के अभी आया है वो।
अच्छा।
रजिस्ट्री पेपर दिखा रहा है, इन लोग देखें, देखने के बाद हमको मोबाइल पे भेजें, जा कर के फिर रजिस्ट्री ऑफिस में हम पता किए तो उसमें लिखा हुआ है जो ज़मीन जैसे ये ज़मीन मेरे माता जी इसरत जहाँ के नाम पे है।
अच्छा।
और उससे पहले ये ज़मीन था मुस्तफ़ा चचा हैं, उन्हीं से ज़मीन मेरी माता जी लिए थे।
तो मुस्तफ़ा चचा भी हैं लाइव?
वो वो एक्सपायर कर गए, उनकी उनकी पत्नी है, बेटा भी है उनका,
अच्छा। बेटा उनका? क्या नाम उनका?
ज़फ़र नाम है।
तो जब ज, ये ज़मीन बेचा है तो उसका पिता का भी नाम होगा बेटा का भी नाम होगा?
हाँ हाँ सब सब का नहीं नहीं उन उन लोग का नाम नहीं है, उन लोग का नाम ही नहीं।
अच्छा।
ये ज़मीन जैसे डिमांड चला रहा है मुस्तफ़ा चचा के मुस्तफ़ा चचा के पिताजी का नाम आ रहा है, शकूर साहब।
अच्छा।
शकूर साहब से खतियान उन्हीं का है, तो खतियान उनका है तो उनका बेटा बन करके मुस्तफ़ा साहब जो थे वो ठीक बेचे हैं। मेरे मेरे माता जी ली थी उस टाइम।
अच्छा। तो इन लोग क्या दिखाता है? विक्रेता ज़मीन में क्या दिखाता है?
ये ये दिखा ये दिखाता है मोहम्मद आज़ाद, ये ये पावर लिया है, जो पेपर मेरे पास है उस पेपर में लिखा है मोहम्मद आज़ाद पिता स्वर्गीय अब्दुल शकूर।
अच्छा। अच्छा।
और मोहम्मद आज़ाद का उम्र आज दिखाता है पैंतीस साल, जो कि शकूर साहब उन्नीस सौ बासठ में ही देहांत कर गए हैं।
ठीक है। अच्छा तो उनका बेटा का उम्र कितना होना चाहिए अभी?
तो उनका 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 बेटा भी एक्सपायर कर गया है शकूर साहब का।
अच्छा।
उनके बेटा मुस्तफ़ा साहब है जिनसे मेरा माता जी ज़मीन ली थी, वो भी एक्सपायर कर गया, सौ साल तो हो गया उनका, उनके बेटा का।
ठीक है। तो इस संबंध में किसी अधिकारी को आप आवेदन दिए हैं?
हाँ हम हम ब्लॉक में भी दे दिए हैं रोक लगाने के लिए।
हाँ, कौन सा ब्लॉक में दिए हैं?
मेरा चंदौती ब्लॉक पड़ता है, चंदौती ब्लॉक में पेपर दिए हुए हैं और बाकी यहाँ पे भी कानून कानूनी कार्रवाई के लिए बाकी सबके पास गए हुए हैं, आज का समय सब दिए हैं।
अच्छा। ठीक है।
अच्छा इस तरह के ब्लॉक के द्वारा काम करना सीओ के द्वारा काम करना फर्ज क्या लगता है?
अब इसका जानकारी हमको तो इतना है नहीं, इसे हम कैसे बताने जब ये है सब दलाल लोग हैं। अब इसमें कौन कौन लोग मिले हुए हैं, बिना अंदर के मिल मिली भगत के इतना बड़ा काम तो हो नहीं सकता है।
मैंने विभाग का साठगांठ रहता है।
सब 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 लोग इसमें कहीं ना कहीं से मिला। जो भी दलाल है, दलाल को कैसे पता चलेगा इस ज़मीन पे डिमांड नहीं है? उन लोगों को लूप पोल पता चला है। इस ज़मीन का क्या हुआ है कि मेरे पास एक रसीद है ऑनलाइन, उसमें लिखा है दो अक्टूबर 1990 को पहले ऑफलाइन रसीद कटता था, तो ऑफलाइन रसीद में उसका दर्शाया हुआ है। उसके बाद क्या है, मैंने नब्बे इक्यानवे तक का ऑफलाइन रसीद कटा हुआ है और उसके बाद नब्बे के बाद रख लीजिए 2010-20, मैंने तैंतीस साल तक इसका ऑनलाइन रसीद नहीं कटता है। अचानक सत्रह ग्यारह दो हज़ार तेईस को इसको ऑनलाइन रसीद दिखाता है, उतना साल का इक्यानवे से लेकर के 2023 तक का चार सौ अस्सी रुपया इसका ऑनलाइन आता है, वो डायरेक्ट सत्रह ग्यारह दो हज़ार तेईस को इसका ऑनलाइन कटता है,
अच्छा। वो किसके नाम से दिखाता है नाम?
वो उन्हीं के नाम से, शकूर साहब के नाम से।
अच्छा।
डिमांड में मेरी माता जी उस टाइम चढ़ा नहीं, ध्यान दिए नहीं, और ऑफ ऑनलाइन ऑफलाइन रसीद भी मेरा कट रहा है।
अच्छा। अच्छा।
ऐसा नहीं कि ऑफलाइन नहीं कट रहा, ऑनलाइन भी कट रहा है।
अच्छा।
सरकार को इसका पैसा भी जा रहा है। और वो डिमांड पे नहीं, पता नहीं अब कैसे नहीं चढ़ा। अब जब हम अभी कार्रवाई करना स्टार्ट किए हैं तो देखते हैं कि क्या गलती किससे हुआ है कि सूचना दिए हैं।
सूचना दिए हैं अंचलाधिकारी को।
जी जी, हर तरीके नहीं, अभी मिलने का समय तो नहीं दिए हैं।
आप मिले भी हमसे?
अभी छोटा बाबू लोग सब कलर लोग इन लोग अप्लीकेशन लिए हैं और बाकी देखते हैं।
अभी ज़मीन पर क्या परेशानी आ रही है?
अभी ज़मीन पे कोई परेशानी नहीं, ज़मीन मेरे कब्जे में शुरू से है। ज़मीन पे खेती चाचा करते आ रहे हैं पहले से, डेढ़ सौ साल से।
अभी क्या लगा हुआ था?
अभी धान लगा हुआ था, धान कटा है, धान कटने के बाद अभी गेहूँ
अभी धान का फ़सल लगा हुआ गेहूँ बोआया है।
क्या नाम आपका?
गेहूँ की रोपाई होगी।
मिथिलेश यादव।
मेरे
क्या परेशानी हो रही है अभी इस ज़मीन को लेकर के आखिर?
मैं देखिए, उस दिन जो आया था सोमवार के दिन, इन लोग तीन चार गाड़ी पे चौबीस पच्चीस लड़का लोग तो गांव में तो भय हो जाता है ना कि क्या बात से आया है। पहला चीज़ हो गया, आज भी हम खेती कर रहे हैं, उस दिन से लेकर के आज सोम पाँच छः दिन हो गया है। डर, बराबर डर लगा रहता है, हमको भी लगा रहता है, मिथिलेश जी हैं, इनको भी लगा रहता है गांव में घर।
क्या डर लगा रहता है?
बस अब लड़का लोग आया था, अब हम लोग देखा चार लड़का उतरा है, अब कोई हथियार लेके आ जाए, गोली मार दे, बम मार दे, उसको तो फ्री का चीज़ मिल रहा है।
तो इस क्षेत्र में गश्ती रहती है ना?
गश्त गश्त यहीं पर है आपका हनुमान चौकी एनएच है, उस ये यहाँ पे गाड़ी खड़ी रहती है, रहती है, गश्ती होती रहती है।
क्या नाम हुआ आपका?
नाम बता दीजिए।
मेरा नाम फैयाजुल रशीद है,
कहाँ रहते हैं?
करीमगंज रहते हैं, मूल निवासी। मेरे दादा का ये दादा का स्थान है। दादा।